फ्रेंड्स ये देखिए, ये मैंने टेडी बियर की ड्रेस बनाई थी और आज मैं आपको इसके मैचिंग की कैप सिखाऊंगी। अगर आप लोगों ने ये वीडियो चेक नहीं की है तो इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और आई बटन में दे दूंगी, तो आप वहां से चेक कर सकते हैं। और आज हम इसके मैचिंग की ये कैप बनाना सीखेंगे, बहुत ईजी है। और हाँ, अगर आप लोगों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Hello friends, welcome to our channel Anisha family. कैसे हो दोस्तों आप? I hope आप सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स आज मैं आपको ये कैप बनाना सिखाऊंगी और ये मैंने पाँच नंबर के गोपाल जी की ड्रेस बनाई है, तो ये कैप भी मैंने पाँच नंबर के गोपाल जी की बनाई है। और इसे बड़ा छोटा या किस तरह से आप इसे एडजस्ट कर सकते हैं हर साइज में, ये भी मैं आपको बताती हूँ। तो पहले हम इसका मेजरमेंट देख लेते हैं। फ्रेंड्स यहाँ देखिए, स्टार्टिंग में मैंने दस सिंगल क्रोशिया बनाए थे, तो ये पाँच नंबर के गोपाल जी की ड्रेस है, तो यहाँ दस बनाए हैं। अगर आप छोटे गोपाल जी की बना रहे हो तो यहाँ पे दो सिंगल क्रोशिया कम कर सकते हो। और अगर आप सात नंबर के गोपाल जी की बना रहे हो, छह की बना रहे हो, तो छह की बना रहे हो तो दो सिंगल क्रोशिया आप इंक्रीज कर सकते हो। तो यहाँ दस है तो वो बारह हो जाएंगे। तो इस तरह से हर साइज के हिसाब से आप दो दो सिंगल क्रोशिया घटाया बढ़ा सकते हो। और फिर जिस तरह से मैंने किया आप इसी तरह से कर सकते हो। मैंने फिर इनको डबल कर दिया तो ये दस के बीस हो गए। फिर नेक्स्ट राउंड में हमने चार बढ़ाए थे तो ये चौबीस हो गए। और फिर ये बाकी के जो राउंड मैंने पांच राउंड बनाए हैं चौबीस के ऊपर चौबीस सिंगल क्रोशिया, तो ये आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हो। अगर आपको बड़ा बनाना है तो यहाँ पे अगर आप बारह लोगे तो यहाँ पे आपके चौबीस हो जाएंगे। फिर चौबीस के आप यहाँ अपने अकॉर्डिंग जितने चाहते हैं बढ़ा लीजिए। अगर आप चार बढ़ाते हैं तो अट्ठाईस हो जाएंगे। फिर इसी के ऊपर आप हर एक चैन में सिंगल क्रोशिया बना के आपको जितनी लेंथ कैप की चाहिए उसके अकॉर्डिंग बना लीजिए। और फिर जो ये रेड वाला राउंड है ये एज it is इसी तरह से बनेगा। और जो ये ईयर हमने बनाए हैं, यहाँ मैंने दो राउंड बनाए हैं, सिक्स सिंगल क्रोशिया, फिर उसके ऊपर हमने हर एक चैन में दो दो बार बनाया, तो ये बारह सिंगल क्रोशिया हो गए। अगर आप बड़े गोपाल जी की बना रहे हैं तो एक राउंड और बढ़ा लीजिए और उसमें आप एक चैन में दो बार बनाइएगा और एक चैन में एक बार, तो इस तरह से आपका बड़ा सर्कल बन जाएगा। और अगर छोटे गोपाल जी की बना रहे हैं तो आप सिर्फ एक ही राउंड जो सिक्स सिंगल क्रोशिया का है बस वो आप उतना ही रख सकते हैं। तो ये छोटा बड़ा आप अपने अकॉर्डिंग भी एडजस्ट कर सकते हैं। ये बहुत ही बिल्कुल बनाने में इजी है और इसको मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगी, तो आप इसे इजीली अगर beginner हैं तो भी आप बहुत ही आसानी से इसे बना सकेंगे। तो चलिए विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। फ्रेंड्स इस कैप को बनाने के लिए जो जो मटेरियल मैंने इस ड्रेस को बनाने के लिए यूज़ किया था सेम वही यूज़ किया है, लेकिन हम क्रोशिया हुक चेंज कर देंगे, तो इसलिए मैंने यहाँ पे टू पॉइंट फिफ्टी एम एम का क्रोशिया हुक यूज़ किया है। तो चलिए अब हम कैप बनाना शुरू करते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने ब्लैक कलर की वूल ली है। इससे हम इस तरह से मैजिकल लूप बनाएंगे और इस लूप के अंदर से इस तरह से क्रोशिया हुक को इस तरह से निकालेंगे। अब यहाँ पर हम एक चैन लेंगे, तो ये जो एक चैन है ये हमारा एक सिंगल क्रोशिया काउंट होगा। और यहाँ पर इसी लूप के अंदर अब हम क्रोशिया हुक को डालेंगे और यहाँ पर फिर से सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। तो ये देखिए जो हमारी एक चैन थी ये हमारा पहला सिंगल क्रोशिया, ये दूसरा। तो ये देखिए यहाँ पर ये सिंगल क्रोशिया हमें दिखाई नहीं देता है, तो इसीलिए मैं यहाँ पर एक जो हमारी पहली चैन है इस चैन के अंदर मैं इस तरह से इस मार्कर को डाल दूंगी ताकि हमारा ये राउंड पूरा हो तो हमें ये इजीली दिखाई दे। ये देखिए अब हमारे ये दो सिंगल क्रोशिया हो गए। अब इसी होल के अंदर हम क्रोशिया हुक को डालकर फिर से सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस। ये मैंने दस सिंगल क्रोशिया बना लिए हैं। अब हमारा जो ये हमें लूप दिख रहा है इसे हम इस तरह से खींच लेंगे, बिल्कुल टाइट हमें इस तरह से खींच लेना है। अब ये टाइट हो गया। अब यहाँ पर जहाँ हमारा ये मार्कर है इससे हम निकालेंगे और यहाँ पर हम क्रोशिया हुक को डालेंगे और यहाँ पर हम स्लिप स्टिच से इसे कनेक्ट कर देंगे। ये देखिए इस तरह से। तो ये देखिए ये राउंड हमारे यहाँ पे कंप्लीट हो गया। यहाँ पर हमने दस सिंगल क्रोशिया बनाए हैं एक चैन को काउंट करते हुए। अब हम नेक्स्ट राउंड के लिए हम फिर से यहाँ पर एक चैन लेंगे और इस चैन के अंदर हम फिर से मार्कर को इस तरह से डाल देंगे ताकि हमारी जो ये चैन है ये हमें विजिबल हो, क्योंकि एक तो सिंगल क्रोशिया हमें पता नहीं चल, फिर दूसरा ये ब्लैक कलर हो गया, तो इसीलिए ये आसानी होती है। अगर आप बिगनर है तो भी आप इसी तरह से कर सकते हैं। जो हमारी फर्स्ट चैन बनाते हैं इसमें हम मार्कर को अटैच कर देते हैं ताकि अब हम राउंड कंप्लीट करके आए तो हमें ये चैन आसानी से मिल जाए। तो ये देखिए एक चैन बनाई हमारा पहला सिंगल क्रोशिया, और इसी के अंदर हम क्रोशिया हुक को डालेंगे और फिर से हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। तो ये एक ही चैन में हमारे दो सिंगल क्रोशिया हो गए। फिर नेक्स्ट में भी हम इसी तरह से करेंगे, दो सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, वन टू। फिर नेक्स्ट चैन में भी इसी तरह से करेंगे हम, एक दो। तो ये देखिए इस तरह से मैं एवरी चैन स्टिच में दो दो सिंगल क्रोशिया बनाते हुए ये राउंड कंप्लीट कर लूंगी। ये देखिए फ्रेंड्स मैं अपने वर्क के एंड में आ गई हूँ और यहाँ पर इस तरह से हम ये मार्कर निकाल देंगे और इसी चैन के अंदर हम यहाँ पर स्लिप स्टिच से इसे कनेक्ट कर देंगे। तो यहाँ पर हर एक चैन में मैंने दो दो बार सिंगल क्रोशिया बनाया, तो अब हमारे पास ये ट्वेंटी डबल क्रोशिया हो गए। स्टार्टिंग में हमारे पास दस थे, अब ये बीस हो गए हैं। अब यहाँ पर नेक्स्ट हम फिर से एक चैन लेंगे और इस चैन के अंदर हम फिर से इस तरह से मार्कर लगा देंगे और यहाँ पर इसी चैन के अंदर हम फिर से एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। तो जो हमने एक चैन ली है ये हमारा पहला सिंगल क्रोशिया और ये दूसरा, तो अब हमारे ये दो हो गए। तो एक यहाँ पे हमारा बढ़ गया, फिर हम एक यहाँ बढ़ाएंगे, एक यहाँ और एक यहाँ। इस राउंड में हमने सिर्फ चार और बढ़ाने, यानी कि हमने बीस से चौबीस करने हैं। तो फिर ये देखिए नेक्स्ट चैन में हम एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, फिर नेक्स्ट में एक बनाएंगे, दो, फिर नेक्स्ट चैन में एक सिंगल क्रोशिया, ये देखिए नेक्स्ट चैन में एक सिंगल क्रोशिया, फिर नेक्स्ट में चार, ये चार सिंगल क्रोशिया बना लिए। पांचवी चैन में हम फिर से दो बार बनाएंगे, वन टू। तो ये हमने एक यहाँ बढ़ाया था, एक यहाँ बढ़ा दिया, दो, एक यहाँ हम बीच में बढ़ा देंगे और एक यहाँ बढ़ा देंगे, यानी इतने ही हमारे बच्चे हैं। तो आप ये किसी तरह से भी कर सकते हैं, पर थोड़ा स्पेस दे के, यानी इस राउंड में हमने सिर्फ चार बढ़ाने हैं। तो एक हमने स्टार्टिंग में बढ़ा दिया, एक यहाँ बढ़ा दिया, एक आप यहाँ पे बढ़ा दीजिए और एक यहाँ पे। तो इस तरह से मैं बनाते हुए यहाँ तक एंड तक कंप्लीट कर लूंगी। इस राउंड के अंदर हमने सिर्फ चार सिंगल क्रोशिया बढ़ाने हैं। फ्रेंड्स ये देखिए मैं अपने वर्क के एंड में आ गई हूँ और यहाँ हमने सिंगल क्रोशिया दो बार बनाए, फिर चार सिंगल क्रोशिया हमने एक एक बनाए, फिर पांचवी चैन में हमने दो बनाए, फिर हमने चार सिंगल क्रोशिया बनाए, फिर पांचवी में दो बनाए, फिर यहाँ चार सिंगल क्रोशिया एक एक बार बनाए और पांचवी में दो बनाए। अब यहाँ पर मैंने फिर से चार सिंगल क्रोशिया एक एक बार बना लिया। अब यहाँ पर हमारी जो ये मार्कर लगा था इसी चैन के अंदर अब हम स्लिप स्टिच करेंगे। तो यहाँ पर ये देखिए अब मेरे पास 24 सिंगल क्रोशिया हो गए, पहले 10 थे, फिर हमने हर चैन में बढ़ाया तो 20 हो गए। इस राउंड में हमने 4 बढ़ाए थे तो अब हमारे पास ये 24 हो गए। अब हमने बढ़ाना नहीं है, अब हमने कंटिन्यू इन 24 के ऊपर हमने 24 बनाने हैं। तो फिर से हम एक चैन लेंगे और इसके अंदर हम फिर से मार्कर लगा देंगे फर्स्ट चैन में, क्योंकि हमारा ये फर्स्ट सिंगल क्रोशिया होगा। तो यहीं पे हम स्लिप स्टिच करेंगे। अब जस्ट इसके नीचे नहीं, नेक्स्ट चैन में हम यहाँ पर सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, क्योंकि एक हमारा ये बन गया जो हमारी एक चैन थी, नेक्स्ट में हमने एक सिंगल क्रोशिया बनाया, फिर नेक्स्ट में एक सिंगल क्रोशिया। अब हमने कोई भी बढ़ाना नहीं है, हर एक चैन स्टिच में हमने एक एक सिंगल क्रोशिया बनाना है। तो इस तरह से हमारे ये 24 चैन है, तो यहाँ 24 सिंगल क्रोशिया हो जाएंगे। तो इसी पैटर्न को फॉलो करते हुए मैं ये राउंड कंप्लीट कर लूंगी। फ्रेंड्स ये देखिए यहाँ पर मैंने 24 चैन थी हमारे पास, उसमें हर एक चैन में एक एक सिंगल क्रोशिया बना लिया। अब यहाँ पर हम फिर इसी चैन स्टिच के अंदर क्रोशिया हुक को डालेंगे और यहाँ पर फिर से सिंगल क्रोशिया करेंगे। ये देखिए इस तरह से। फिर हम एक चैन लेंगे और इस चैन के अंदर इस तरह से हम मार्कर डाल देंगे। ये जो एक चैन ली हमने, ये हमारा पहला सिंगल क्रोशिया है। फिर नेक्स्ट चैन में हम एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। तो इस तरह से हमारे ये दूसरा हो गया, फिर ये तीसरा। तो ये देखिए हर एक चैन में एक बार सिंगल क्रोशिया बनाते हुए मैं 24 के ऊपर 24 सिंगल क्रोशिया बना लूंगी। और इस तरह से जितनी मुझे कैप की लेंथ चाहिए होगी मैं इतने सिंगल क्रोशिया के राउंड सेम इसी तरह से बना लूंगी। अब आगे हमने घटाना या बढ़ाना नहीं है। तो इसी तरह से करने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ। फ्रेंड्स ये देखिए ये मैंने कंप्लीट कर लिया। ये मैं अपने वर्क के एंड में आ गई हूँ। तो मैं यहाँ नॉट लगा के कट कर दूंगी। यहाँ से अब हम रेड कलर का वर्क स्टार्ट करेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर मैं आपको दिखाती हूँ। स्टार्टिंग में हमने 10 सिंगल क्रोशिया बनाए, फिर हमने 20 किए, फिर 4 बढ़ाए 24। अब 24 के ऊपर हमने 24 बनाए, तो यहाँ हमने इसकी 1 2 3 4 5, यहाँ मैंने 5 राउंड बनाए हैं। ये आप अपने अकॉर्डिंग देख सकते हैं, आपको जितनी बड़ी कैप चाहिए आप उसके अकॉर्डिंग ये जो राउंड है आप कम या ज़्यादा भी कर सकते हो। अब मैं यहाँ से रेड कलर स्टार्ट करूँगी। फ्रेंड्स ये देखिए मैंने रेड कलर की वूल की नॉट लगा ली है। अब हम यहाँ पर इसे इस तरह से इस चैन के अंदर डालेंगे और यहाँ पर इसे हम कनेक्ट कर देंगे।
ये देखिए इस तरह से। अब हम यहाँ पर ये देखिए इस तरह से इस लूप को बड़ा करेंगे, क्रोशिया हुक पे लूप लेंगे और इसके अंदर डालेंगे वन, फिर लूप लेके इसी के अंदर डाला टू एंड थ्री। ये हमने तीन बार डाला, एक लूप लेके इसमें से निकाल के और यहाँ पर चैन बना के इसे कनेक्ट कर देंगे। तो ये देखिए इस तरह से हमारा पफ स्टिच बन गया। फिर क्रोशिया हुक पे लूप लेंगे और नेक्स्ट चैन में डालेंगे और इस तरह से इसी के इक्वल कर लेंगे। फिर एक बार लेके फिर से डाला दो, फिर एक बार और किया तीन। ये मैंने तीन बार किया है। आपकी अगर वूल पतली है तो आप चार बार भी कर सकते हैं और अगर आपकी वूल मोटी है तो दो बार भी कर सकते हैं। और एक लूप लेके इन सब में से हमने इस तरह से निकाल दिया और एक चैन बना के इसे कनेक्ट कर दिया। फिर लूप लेके फिर नेक्स्ट चैन में डालेंगे, इसे फिर इतना ही लंबा रखेंगे, एक दो तीन, और फिर सबको एक हम लूप लेंगे और सब में से निकाल देंगे और एक चैन से इसे कनेक्ट कर देंगे। तो ये देखिए इस तरह से हमने ये पफ स्टिच बनाना है और एवरी चैन स्टिच में मैं एक एक बार पफ स्टिच इसी तरह से बनाते हुए ये राउंड कंप्लीट कर लूंगी। फ्रेंड्स ये देखिए मैं अपने वर्क के एंड में आ गई हूँ। एवरी चैन स्टिच में मैंने इस तरह से पफ स्टिच बना लिए हैं। अब जो हमने यहाँ पफ स्टिच बना के ऊपर एक चैन बनाई थी, इस चैन के अंदर हम क्रोशिया हुक को डालेंगे और यहाँ पर स्लिप स्टिच से इसे कनेक्ट कर देंगे। अब मैं यहाँ पर नॉट लगा के इस वूल को कट कर दूंगी। तो ये देखिए इस तरह से हमारी ये कैप हैट लुक में बन गई है। अब जैसे हमने टेडी के यहाँ पे ईयर बनाए थे, इसी तरह से हम यहाँ पे भी बनाएंगे। फ्रेंड्स ये देखिए अब हम इस तरह से ईयर बनाएंगे। तो यहाँ पे मैं रेड कलर से बना रही हूँ। यहाँ पर फिर से हम इस तरह से लूप लेंगे और इसके अंदर से क्रोशिया हुक निकालेंगे और यहाँ पर हम एक चैन बनाएंगे। तो ये हमारा पहला सिंगल क्रोशिया काउंट हो गया। तो यहाँ पर भी मैं इसी तरह से मार्कर लगा लूंगी ताकि हम जब स्लिप स्टिच करें तो हमें ईजिली ये विजिबल हो। तो ये हमारा एक सिंगल क्रोशिया हो गया। फिर इसी के अंदर मैं क्रोशिया हुक को डाल के फिर से सिंगल क्रोशिया बनाऊंगी। दो, तीन, चार, पाँच, छः। ये देखिए यहाँ पर मैंने सिक्स सिंगल क्रोशिया बना लिए हैं। अब हम इस लूप को पकड़ के इस तरह से खींच लेंगे और यहाँ पर जहाँ हमने मार्कर लगाया था तो इसी चैन के अंदर हमने यहाँ पर स्लिप स्टिच करना है। तो मैं इसे निकाल दूंगी और इसी के अंदर क्रोशिया हुक को डालकर मैं स्लिप स्टिच कर लूंगी। ये देखिए इस तरह से, ये देखिए यहाँ पर इस तरह से ये राउंड हमारा कंप्लीट हो गया। अब नेक्स्ट राउंड के लिए हम फिर से एक चैन लेंगे और इसी के अंदर मैं फिर से मार्कर लगा दूंगी। तो एक चैन हमारा पहला सिंगल क्रोशिया काउंट होगा। फिर इसी के अंदर हम एक बार सिंगल क्रोशिया और बनाएंगे तो एक ही चैन में हमारे ये दो हो गए। फिर नेक्स्ट चैन में भी हमने इसी तरह से करना है, दो सिंगल क्रोशिया बनाने हैं, वन टू, फिर नेक्स्ट में भी इसी तरह से वन टू। ये देखिए यहाँ एवरी चैन स्टिच में मैं दो दो सिंगल क्रोशिया बना लूंगी और यहाँ पर इसी चैन के अंदर जहाँ हमने मार्कर लगाया यहाँ पे मैं स्लिप स्टिच कर दूंगी। तो यहाँ हमारे छह सिंगल क्रोशिया थे, तो अब हमने हर चैन में दो बार बनाया तो यहाँ हमारे बारह सिंगल क्रोशिया हो जाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से मैंने ये कंप्लीट कर लिया और इस तरह से मैंने सेम इसी तरह से मैंने ये दो ईयर बना लिए हैं। अब मैं आपको दिखाती हूँ कि किस तरह से इन्हें एडजस्ट करना है। ये देखिए हम कैप को पकड़ेंगे और ये देखिए वन टू थ्री जो हमारे ये थर्ड राउंड है, ये आप अपने अकॉर्डिंग भी ऊपर नीचे कर सकते हैं। और इस तरह से ये जो हमारे ये लूप हैं हमारे, इन्हें हम क्रोशिया हुक में डाल के नीचे की तरफ निकाल लेंगे। ये देखिए इस तरह से। तो यहाँ पे मैं इसे स्टिच कर दूंगी। ये तो मैंने निकाल लिया यहाँ पे और इन्हें मैं नॉट लगा लूंगी। और अब निडल और थ्रेड से मैं इन्हें इस तरह से दोनों को लगा के यहाँ पे इस तरह से स्टिच कर लूंगी। तो इन दोनों को स्टिच करके इस तरह से मैं आपको दिखाती हूँ। फ्रेंड्स ये देखिए मैंने दोनों ईयर इस तरह से यहाँ पे अटैच कर दिए हैं निडल और थ्रेड से। अब मैं यहाँ पे जिस तरह से मैंने यहाँ पे ये पेस्टिंग स्टोन लगाए थे, मैं इसी तरह ग्लू से मैं ये स्टोन लगा लेती हूँ। फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि इसका फाइनल लुक कैसा है। फ्रेंड्स ये देखिए यहाँ पे मैंने ग्लू से इन्हें पेस्ट कर लिया है। ये देखिए पेस्टिंग स्टोन, और ये देखिए हमारी कैप बिल्कुल इजी वे में बहुत ही आसानी से बन गई। आई होप आप लोगों को ये कैप बहुत ही पसंद आएगी, आप लोगों को ये ड्रेस भी बहुत ही पसंद आई और इसी तरह से आपको ये कैप भी बहुत ही पसंद आएगी। और आप लोगों को ये कैप पसंद आती है और ये वीडियो आपके लिए थोड़ी सी भी हेल्पफुल है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक एंड शेयर करें अपने फैमिली मेम्बर्स एंड फ्रेंड्स के साथ, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में जो बेल आइकन है उसे जरूर हिट कर दीजिएगा ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, thanks for watching.